आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Given question है, read the statements carefully and select the correct option तो हमें आपके दो statement दे रखें और हमें इन दो statement के basis पर हमें यह option दे रखें चाहर इन में से find करना है कौन सा option सही है तो first statement दे रखा है हमें if two circles with the center A and B intersect each other at point M and N then the line joining the centers A, B bisect the common cord M at right angle तो सबसे पहले हमें यहाँ पर एक concept discuss करेंगे कि अगर हमें यहाँ पर कोई circle दे रखा है let's suppose we have a particular circle और इस circle के center यह है औहुत है और हमें पे एक इस circle की cord थे रखी है तो cord है यह है corporate concept ही होता है कि अगर इस circle circle के center से circle के center से अगर इस Dåoure पर तीक है एक perpendicular अगर मेंग करऊए तो यह है, center और इससे अगर में perpendicular डॉक करूँगा इस टाइप से ठीक है तो यह perpendicular अगर यह perpendicular है तो यह basically इस code को 2 equal parts में divide करेगा ठीक है तो अगर इक part यह A empire यह point A, B है और यह m है तो अगर circle के के सेंटर से च happens perpendicular draw करा है, तो यह basically इस code को bisectесто भी करेगा, ठीक है तो यहां पर यह हो जागा क्या am equals to bm होके तो यह concept है अब हमें यहां पर दे रखा है कि अगर दो सर्कल दे रहा है ठीक है ठीक है और second circle हमें दे रखा है step से, ठीक है step से यह दे रखा है second circle, ठीक है, अब यहाँ पे हमें दे रखा है कि इस circle का center क्या है, A है, ठीक है, और इस circle का center क्या है, B है, ठीक है, तो अब दे रखा है, if two circle with the center A and B, intersect each other at point M and N, ओके, तो यह एक दूसरे को M और N point पे intersect कर दे, तो यह point मैंने यहाँ माल लिया, ठीक है, यह point है, हाँ पे माल लिया M है, और यह वाला point क्या है, N है, ठीक है, तो अब जब इन दोनों point को मैं हाँ पे मिलाऊंगा, M से N को ही है, ठीक है, तो जब M को N से हाँ पे मिलाएंगे, तो क्या हो जाएगा है, तो M से N को मिलाएंगे, तो यह basically दोनों circle की common chord हो जाएगे, ठीक है, then the line joining the centers AB, bisect the common chord MN at a right angle, तो यहां से, अब A से अगर इस common chord पे एक line हम draw करेंगे, ठीक है, A से अगर ये, तो A से अगर MN पे, अगर हम एक perpendicular line draw करेंगे, ठीक है, तो A से MN पे एक bisect draw करेंगे, ठीक है, A से M पे हम यहां पे एक bisect draw करेंगे, ठीक है, तो अब अगर center से अगर कोई line draw करी गई है, इस पे chord पे, और ये इसको bisect कर रही है, तो ये line basically perpendicular होगी, ठीक है, ऐसे ये same concept यहां पे है, अगर B से यहां कोई line draw करूँगा, B से line draw करूँगा MN पे, MN पे basically ये point क्या है, ठीक है, तो MN पे अगर कोई line draw करूँगा, और ये line basically क्याσι क्या कर दे है, MN को bisect कर रही है, ठीक है, जैसे B से यहां पे एक line draw करूँगा, हमें जो basically क्या है इसको bisect करिए अगर bisect करिए तो यह perpendicular होगी है में पे ठीक है तो यहां पर हमें find क्या करना है तो हमें यही देख रहा है कि then the line joining the center AB bisect the common cord MN at a right angle ठीक है तो जो line है basically AB line है यह MN cord को अगर bisect करिए तो यह perpendicular भी होगी तो यह हम find कर चुक है कि यह perpendicular भी होगी ठीक है तो first statement दे रखा है यह क्या हमारा true है ठीक है और second statement में क्या दे रखा second statement में दे रखा है if two circle of radius 10 cm 8 cm intersect each other तो यहां पर हमें दो circle दे रखा है एक circle तो दे रखा है 10 cm का तीक है this type से और दूसरा circle हमें दे रखा है यह 8 cm का ठीक है दूसरा circle के रखा है 8 cm का ऑगे इस बास है यह दूसरा circle 8 cm यह दूसरा circle 8 cm का थीक अ ईक कसा रखा है तो circle हमें दे रखा है तो circle हमें का पर यहांप से यह 0 краork mentally 10 cmpiece एक के एIGHT तक जो common cord बनेगी, let's suppose यह है हमारी common cord, तो यह जो common cord है, इसकी length क्या दे रखे है हमें, 12 cm, तो common cord के हमें length कितनी दे रखे है, यहाँ पर 12 cm है, और इसकी radius, इसका center माल लिया, मैंने यहाँ पर A है, इस circle का, और इस circle का center का है, B, तीक है, अब इस circle के center से, यहाँ पर मैं अगर ए तो यह basically क्या होगा, अगर circle के center से, किसी cord पे अगर हम bisector draw करते हैं, तो यह basically perpendicular bisector होता है, यह perpendicular होता है, ऐसे same यहाँ पे में, इस point, इस cord से, B से, center B से, यहाँ पे cord पे एक और bisector draw करूँगा, इस type से, ठीक है, यहाँ पे यह center भी, यहाँ पे मैं माल ले रहा हूँ, तो point मैंने O माल ले तो इसकी value भी 6 होगी, और इसकी MO भी 6 होगा, तो यहाँ पे मैं लिख लूँगा, MO equals to NO, equals to 6 cm, और इसकी radius क्या है, इसकी radius है basically 10 cm, तो यहाँ पे मैं इसको इस से मिला दूँगा, तो यह हो जाएगा 10 cm, ठीक है, और इस circle की radius क्या है, इसकी radius है, यहाँ पे 8 cm ठीक है, इसकी radius क्या है, 8 cm, ठीक है, तो अब हमें find क्या करना है, हमें यहाँ पे find करना है, then the distance between their centers is 8 cm, ठीक है, तो हमें find करना है, इनके जो center के बीच की distance है, वो कितनी है, 8 cm, तो अब यहाँ पे यह angle कितना है, 90 degree है, और यह विशिक लिए 6 है, और यह 10 है, तो अगर right angle triangle हमे दे रखा हो, तो हमें एक pythagorean triplet जानते हैं, क्या होता है, 6, 8, 10, ओके, यहाँ पे 10 क्या है, hypertenus, ठीक है, तो 6 तो यह दे रखी हमें, और यह 10 hypertenus दे रखा है, तो यह AO की length कितनी हो जाएगी, यहाँ से 8, ठीक है, तो AO की length क्या हो जाएगी, यहाँ से 8, ऐसे यहाँ पे हम length आजाएगी, कितनी, basically, square root, 8 का square, यहाँ 64, minus 6 का square, 36, ओके, तो यह कितना हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा, square root, 28, ओके, तो इसको, ob की value, अगर मैं find करूंगा, तो यहाँ जाएगा, basically, 2 square root, 7, ओके, तो यहाँ पे, ab की जो value है, जो दोनों center को मिलाने वाली नाए, इसकी length क्या हो जाएगी, 8 plus 2 square root, 7, okay, that means, यह 8 नहीं होगी, ठीक है, तो यहाँ पर जो second statement दे रखा, यह क्या false है, ठीक है, तो अब यहाँ पर हम option देखेंगे, तो यहाँ क्या दे रखा है, statement first is false, but statement second is true, okay, तो यहाँ पर यह option 3 भी गलाता है, option 2 भी गलाता है, option 1 भी गलाता है, option 4 में दे रखा, statement first is true, but statement second is false, कि तो option 4 भी गलाता है, right answer, thank you.